प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आप सभी के समक्ष दशम भाव से जुड़ा एक अत्यंत महत्वपूर्ण और नया विषय लेकर के आया हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दशम भाव में आपकी कुंडली में जो राशि बन रही है उसका आपके जीवन पर, आपके कार्य क्षेत्र पर, आपके स्वभाव पर किस तरह का प्रभाव पड़ेगा। इसके पूर्व इस तरह की जानकारी मैंने आपको नहीं दी है। मैं आपको अब बताऊंगा। अभी तक तो मैं आपको केवल किस भाव में कौन सा ग्रह बैठकर कैसा प्रभाव दे रहा था उसकी जानकारी मैंने दी है। अब मैं आपको एक नए विषय जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि दशम भाव में अलग-अलग राशि बने होने पर किस तरह का प्रभाव होता है। ये लग्न के आधार पर नहीं रहेंगी, राशि के आधार पर। आप लग्न के अनुसार भी देख सकते हैं। दशम भाव में जो भी आपके लग्न में राशि आती है उसका प्रभाव आपके जीवन पर कैसा होगा। अब देखिए, यहाँ पर मैं राशि के अनुसार अवश्य बता रहा हूं, लेकिन एक बात समझिएगा कि यहाँ पर आपकी कुंडली में अलग-अलग ग्रह बैठे हुए होने से उसका प्रभाव थोड़ा बदल सकता है, लेकिन अधिकतर जो बातें मैं आपको बताऊंगा वो ही बातें आपको अपने जीवन पर मिलती नजर आएंगी। तो आप बिना विलंब किए आज की वीडियो को ध्यानपूर्वक देखते रहे। आप भी देखिए कि कौन सी राशि आपके दशम भाव में बनी है और उसका कैसा प्रभाव पड़ता है। आइए मैं आपको एक-एक करके बताता हूं। सबसे पहले अगर आपके दशम भाव में मेष राशि बनी हुई है तो आप देख पाएंगे कि ऐसे व्यक्ति के अंदर जीवन में बहुत अधिक कार्य करने की ललक होती है। ऐसा व्यक्ति को जीवन में बहुत अधिक कार्य करना भी पड़ता है। हर कार्य को करने के लिए ऐसा व्यक्ति तैयार रहता है। लेकिन ये बोल सकते हैं कि ऐसे व्यक्ति की भावनाओं के कारण या भावनाओं में बह जाने के कारण ऐसे व्यक्ति या तो गलत निर्णय ले ले या किसी की बातों में आकर गलत कार्य को कर दे, ये इनको परेशानी में डालने का कार्य अधिक करता देखा गया है। ऐसे व्यक्ति को जीवन में अधिक कार्य करना पड़ता है, लेकिन जो यश की मात्रा है, जो सम्मान इनको मिलना चाहिए, वो सदैव कम मिलता है। बल्कि ये भी देखने को मिला कि इनके साथ जो लोग जुड़ते हैं वो इन्हें धोखा देने का कार्य करते हैं। अन्य लोगों से इनको किसी प्रकार का सहयोग नहीं मिलता है। ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि अगर संभव हो सके तो सरकारी क्षेत्रों में आगे बढ़े, क्योंकि अगर ऐसे व्यक्ति सरकारी क्षेत्र में बढ़ जाता है, सरकारी नौकरी ऐसे व्यक्ति को लगती है, तो जीवन में अच्छी सफलता ऐसा व्यक्ति अर्जित कर लेता है। ऐसा व्यक्ति वैसे राजनीति में भी सफलता अर्जित कर सकता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति का स्वभाव अधिक ईमानदार होने के कारण या ये बोल लीजिए कि सीधे मुंह पर जो भी सच हो बोल देने के कारण ऐसा व्यक्ति अन्य से शत्रुता पाल लेता है और अन्य से ऐसे व्यक्ति की अनबन हो जाती है। वैसे तो सबके लिए अच्छा सोचता है, लेकिन यही बात होती है कि अपनी वाणी से अपने कार्य को ऐसा व्यक्ति बिगाड़ लेता है।
ऐसा व्यक्ति अगर व्यापार करे तो ध्यान ये रखना चाहिए कि पार्टनरशिप में कोई काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि ऐसे व्यक्ति को अन्य लोग ठगने का या लूटने का प्रयास करते हैं, धोखा देने का प्रयास करते हैं, इसीलिए पार्टनरशिप से बचना चाहिए। वैसे सर्वोत्तम विकल्प नौकरी का होता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति नौकरी में जाए तो अच्छी ऊंचे पद तक पहुंच जाता है, जो ऐसे व्यक्ति के लिए जीवन में स्थिरता वाला और अच्छे सुखों को देने वाला होता है। अब इसके बाद अगर आपके दशम भाव में वृषभ राशि बनी हुई है, तो वृषभ राशि अगर बनी हुई है तो ऐसे व्यक्ति अपने कार्य के द्वारा, अपने कार्यशैली के द्वारा, मेहनती स्वभाव के द्वारा समाज में या फिर ये बोलिए कि अपने कुल में, अपनी जाति में अपना मान सम्मान और अपना आदर स्थापित करते हैं। ये नहीं बोल सकते कि जन्म जाति सम्मान लेकर के इनका जन्म हुआ हो, सम्मान लेकर के आए हैं, लेकिन अपने कार्य आदि के बल पर सम्मान ये स्थापित कर लेते, बना लेते हैं। इनके स्वभाव में आप देखेंगे कि थोड़ा इनको क्रोध भी जल्दी आ जाता है, क्रोध आ जाता है, लेकिन फिर भी इनका स्वभाव, इनका जो स्वभाव होता है उन्नत विचारों वाला होता है। उन्नत विचार होने के कारण अपने क्रोध को ये बैलेंस कर लेते हैं या क्रोध को भी कार्य में इतना अच्छा उपयोग में ले लेते हैं जिससे परेशानी इनको नहीं आती। इनके स्वभाव में ईमानदारी का गुण होता है, अनुशासन प्रिय ये होते हैं। लेकिन अब ये तो है कि इनके अंदर नेतृत्व करने की क्षमता अच्छी होती है, लेकिन जो अनुशासन होता है ये अपने जितने भी कानून है, जितने भी नियम है, ये सभी के लिए बनाते हैं, स्वयं भी कुछ समय तक उसका पालन करते हैं, लेकिन अन्य को उस पर चलाएंगे लेकिन स्वयं जो नियम है उसे तोड़ देंगे। ये स्वभाव में कई बार अधिक देखने को मिलता है, तो उसके कारण कई बार इनका जो अनुशासन है वो फीका पड़ता नजर आता है, लेकिन नेतृत्व क्षमता अच्छी होने के कारण ये उसको मैनेज कर ही लेते हैं। वैसे तो इस तरह के जातक जिनके वृषभ राशि दशम भाव में हो, ये व्यापार में जाए या नौकरी में जाए, दोनों में ही सफलता अच्छी अर्जित कर लेते हैं। लेकिन इनको चाहिए कि अगर व्यापार करते हैं तो स्वतंत्र व्यापार करें। पार्टनरशिप में इनको धोखा मिलने के जो योग है, जो संभावना है, वो अधिक देखने को मिलती है, इसलिए पार्टनरशिप इनके लिए श्रेष्ठ रहती है। वैसे तो इनके जीवन में आप देखेंगे तो आय की जो मात्रा होती है वो अच्छी रहती है, ऐसी कोई खराब आय इनको प्राप्त नहीं होती, लेकिन फिर भी जीवन में इनका जो खर्च होता है वो अधिक होने के कारण या बार-बार एकाएक खर्च निकल आने के कारण इनके जीवन में धन संबंधी कुछ चिंता इनके मन में आती रहती है। वैसे तो इनकी शासन प्रशासन में, सरकार में अच्छी पकड़ होती है और अपने कार्यों को ये उनसे जुड़ करके आसानी से निकाल लेते हैं। सरकारी क्षेत्र में भी अगर इनको नौकरी प्राप्त करना हो तो बड़ी आसानी से ये उसमें जा सकते हैं। इनका राजनीति में पकड़ अच्छी होती है, राजनीति में अच्छे सफल हो सकते हैं अगर वृषभ राशि दशम भाव में हो तो। तो अगर आपकी कुंडली में है तो आप इस, इन सब बातों को अपने जीवन पर देखिए, आपको निश्चित ही ये अपने जीवन पर घटित होती अवश्य नजर आएंगी।
अब इसके बाद बात करते हैं मिथुन राशि की। अगर आपके दशम भाव में मिथुन राशि है तो इसका प्रभाव देखा जाए तो मिथुन राशि व्यापारिक गुणों की राशि है, क्योंकि ये बुध की राशि होती है। तो बुध की राशि होने के कारण ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में स्वयं का कार्य करने के या अच्छा व्यापार करने के जो गुण है वो अधिक देखने को मिलते हैं। व्यापारिक गुण तो होते ही है, मैनेजमेंट क्षमता बहुत अच्छी होती है। ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि सरकारी की अपेक्षा प्राइवेट क्षेत्र में आगे बढ़े, क्योंकि सरकारी क्षेत्र में कई बार ऐसा व्यक्ति बंद करके रह जाता है जो बड़ी सफलता अर्जित कर सकता है, वो नहीं कर पाता है। और प्राइवेट में रहता है तो ऐसा व्यक्ति एक से अधिक कार्य एक साथ प्रारंभ कर लेता है और उसमें अच्छी बड़ी सफलताओं को अर्जित कर लेता है। इसीलिए दशम भाव में मिथुन राशि हो तो ऐसा व्यक्ति प्राइवेट सेक्टर में अधिक सफलता अर्जित करता है। ऐसे व्यक्ति को वैसे तो शेयर मार्केट से भी लाभ होता है, क्योंकि बुध की राशि है दशम भाव में, तो बुध कहीं ना कहीं शेयर मार्केट से भी अच्छा लाभ करवा देते हैं। अगर ऐसा व्यक्ति आगे बढ़े तो उसमें सफलता मिल जाती है। ऐसा व्यक्ति सदैव बड़ों का सम्मान करता है और सदैव बड़ों का सम्मान करने के कारण ऐसे व्यक्ति को समाज में मान सम्मान अच्छा प्राप्त हो जाता है। ऐसा व्यक्ति अपने मान सम्मान को अच्छा निर्मित कर लेता है। हालाँकि ऐसे व्यक्ति अपने पिता से मतभेद होती है, लेकिन फिर भी ये बोल सकते हैं कि पिता की बात को ऐसा व्यक्ति काटता नहीं है, यानी पिता ने जो बोल दिया उसे मान लेता है, उनकी बात पर अमल करता है। ऐसे व्यक्ति, जैसा मैंने कहा कि मैनेजमेंट गुण अच्छा होने के कारण सभी क्षेत्रों में वैसे सफल हो जाते हैं, लेकिन राजनीति में भी इनको सफलता मिल जाती है, उसमें भी कोई दो मत नहीं है। अपनी भाषण क्षमता से, अपनी कार्य कुशलता से सभी क्षेत्रों में ये सफलता अर्जित कर ही लेते हैं। इनको देखने को मिला है कि विपरीत लिंग से सदैव लाभ होता रहता है, सदैव इनको सहयोग प्राप्त होता रहता है। इनके स्वभाव में भी आप बोल सकते हैं स्त्रियोचित जो गुण होते हैं उसके कारण ये अपनी बातों से विपरीत लिंग को अच्छा प्रभावित कर लेते हैं और देखने को मिलता है कि विपरीत लिंग से इनको लाभ भी प्राप्त होता है। इसीलिए कहा जाए तो मिथुन राशि का दशम भाव में होना अच्छा होता है, अच्छे गुणों को यह बढ़ाता है और जीवन में अच्छी सफलता को बढ़ाता है। ये भी देखने को मिलता है कि ऐसा व्यक्ति जो भी कार्य करे उससे अपने धन की स्थिति को मजबूत करने का प्रयास करते रहता है। इसीलिए बड़ी से बड़ी सफलता प्राप्त करना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में होता है, जो अच्छा भी है और ऐसा व्यक्ति निश्चित ही उन सब चीजों को प्राप्त कर भी लेता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं अगर कर्क राशि या कर्क लग्न, माफ कीजिएगा, कर्क राशि अगर आपके दशम भाव में बनी हुई है तो इसका प्रभाव कैसा पड़ेगा। देखिए, दशम भाव में कर्क राशि हो तो ये खराब नहीं होता, बल्कि ऐसा व्यक्ति नौकरी और व्यापार दोनों में ही सफल हो सकता है। जिस क्षेत्र में ऐसे व्यक्ति की रुचि बढ़े उस क्षेत्र में ऐसा व्यक्ति आगे बढ़ सकता है। लेकिन कर्क राशि है चंद्रमा की। अब चंद्रमा आप जानते हैं कि हर दो दिन में बदलता रहता है, इसीलिए ऐसे व्यक्ति के मन में बार-बार भटकाव आते हैं या परिवर्तन आते रहते हैं। ऐसा व्यक्ति एक कार्य को कई बार स्थिर होकर कर नहीं पाता, जिसके कारण सफलता जल्दी नहीं प्राप्त हो पाती है, धीरे-धीरे फिर सफलता मिल पाती है। वैसे अगर ऐसा व्यक्ति कार्य बार-बार नहीं बदले तो अच्छी ऊँची सफलताओं को ऐसा व्यक्ति प्राप्त कर सकता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति हर चीज को बैलेंस करना, हर चीज को मैनेज करना जानता है, अच्छी तरह अपनी कुशलता से उसे चलाना जानता है। भाषण शैली अच्छी होती है, दूसरों को अपनी बातों से ऐसा व्यक्ति अपने साथ जल्दी जोड़ लेता है। इसीलिए ऐसे व्यक्ति अगर राजनीति में भी जाए तो उन्हें कोई पीछे नहीं कर सकता। राजनीति में भी ऐसे व्यक्ति अच्छी सफलता अर्जित कर सकते हैं। इनकी पकड़ भी शासन प्रशासन के लोगों से या शासन प्रशासन में अच्छी रहती है। अगर ये सरकारी क्षेत्र में भी आगे बढ़े तो अच्छी ऊँची सफलता यह प्राप्त कर सकते हैं। इनके अंदर एक ये भी गुण देखने को मिलता है कि चंद्रमा देखा जाए तो चतुर्थ भाव का स्थायी कारक है और चतुर्थ भाव चंद्रमा मन को बताता है। ऐसे व्यक्ति के अंदर ये गुण देखने को मिलता है कि दूसरे की मन की बात को ये पहले ही जान जाते हैं, दूसरा किस लिए आया है, क्या करने वाला है, क्या चाहता है, ये सब चीजें इनके मन में चला करती है, ये जल्दी ही जान जाते हैं और इसीलिए भी ये अपने जीवन में अच्छे सफल हो सकते हैं। इनको प्रायः अपने अंडर में लोगों को लेकर के चलना विशेष पसंद होता है। वैसे इनको चाहिए कि अगर जीवन में सफल होना है तो अपने कार्य क्षेत्र में बार-बार परिवर्तन ना करें। एक कार्य को स्थिर होकर के करेंगे तो जीवन में धन की स्थिति जो है अच्छी बनी रहेगी, नहीं तो बार-बार काम बदलने से इनके जीवन में धन को लेकर के चिंता उत्पन्न हो जाएँगी। वैसे तो एक बात है कि इस राशि का प्रभाव ये देखने को अवश्य मिला कि भले ऐसा व्यक्ति बार-बार कार्य बदलता रहे, उससे धन की स्थिति में बदलाव होता रहे, लेकिन जीवन में धन की कमी नहीं होती है। या फिर इनका गुण इस प्रकार का समझ लीजिए कि अपने कार्य क्षेत्र में ये भले बदलाव करते रहे, लेकिन फिर भी धन की स्थिति को ये बनाए रखने का प्रयास करते हैं और इनको जीवन में आवश्यकता के अनुसार धन की प्राप्ति हो जाती है। जब इनका जो कार्य हो उससे ये अधिक धन की प्राप्ति कर ही लेते हैं। प्रायः इनके स्वभाव में ज़्यादा दबने का गुण नहीं होता, इसीलिए ऐसे व्यक्ति स्वयं के व्यापार में अधिक सफल होते देखे गए हैं। राजनीति भी करते हैं तो उच्च पदों तक जाते हैं, नीचे निचले पदों पर इनको कार्य करना विशेष पसंद होता नहीं है। इसीलिए ऐसे व्यक्ति स्वयं के व्यापार में अच्छे सफल हो जाते हैं, अपने ज्ञान से, अपनी बुद्धि से कार्य को बैलेंस करके अच्छी सफलता प्राप्त कर ही लेते हैं। और इनके गुण तो इतने अच्छे होते हैं कि अपनी समझ बूझ से, अपने ज्ञान से, अपने शत्रुओं से भी कार्य निकलवा लेते हैं। इनके जैसे मैंने कहा कि वाणी की प्रबलता अच्छी होती है, इसीलिए दूसरों से अच्छी अपनी पकड़ बातचीत के द्वारा बना लेते हैं और शत्रुओं पर भी विजय ये अपनी बातचीत के गुणों से ही प्राप्त करते हैं, जो इनका एक अच्छा गुण है। अब इसके पश्चात अगर देखा जाए, अगर सिंह राशि आपके दशम भाव पर बनी हो तो इसका प्रभाव क्या होता है, आइए मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सिंह राशि सूर्य की है, इसलिए ऐसे व्यक्ति परिश्रमी होते हैं, पराक्रमी होते हैं। अगर इनके पास थोड़ा भी समय हो तो अपने समय का पूरा उपयोग ये अपने काम में लगाना चाहते हैं, काम में लेना चाहते हैं। थोड़ा भी इनको समय मिल जाता है तो ये इनके मन में आ जाएगा कि कौन सा काम अब किया जा सकता है और ये उसको करने के लिए आगे बढ़ जाएँगे। लेकिन फिर भी देखने को मिला कि इतना काम करने के बाद भी, अपने समय का सदुपयोग करने के बाद भी जो सफलता इनको मिलनी चाहिए, जितनी सफलता के ये हकदार होते हैं उतनी सफलता इनको नहीं मिल पाती।
अब वैसे तो ये अपने कार्य में कुशल होते हैं और अपने कार्य को बहुत ही बुद्धि के द्वारा और अपने ज्ञान का उपयोग करते हुए करते हैं, जिससे उसमें कोई कमी कोई दूसरा व्यक्ति निकाल ना सके। इस इसमें देखा जाए तो ये अपने जीवन काल में आप बोल सकते हैं कि सूर्य की राशि होने के कारण सभी को अपने अंडर में लेकर के चलना चाहते हैं। अन्य के अन्य के लिए जो बड़े काम लगते हो, जो मुश्किल काम लगते हो, वो भी ये आसानी से पूरे कर लेते हैं। इनकी शासन प्रशासन में अच्छी पकड़ होती है, अच्छी पेट होती है, राजनीति में अच्छे सफल हो जाते हैं। ये जो अन्य से अच्छी पकड़ होती है उसका उपयोग करके बड़े से बड़े कार्य को आसानी से निकाल देते हैं, या फिर बड़े से बड़े कार्य को अपनी बातचीत के द्वारा, अपने संबंधों के द्वारा आसा, आसानी से पूर्ण कर लेते हैं। इनके जीवन में ये भी देखने को मिला कि इनके शत्रु अधिक हो जाते हैं, क्योंकि सिंह राशि है तो कार्य करने का तरीका अपने अनुसार होता है, स्वतंत्र होता है, किसी के दबाव वाला नहीं होता, इसीलिए इनके शत्रु भी अधिक होते हैं। लेकिन गुण इनके अंदर इतना अच्छा होता है कि अपने शत्रु से भी ये कार्य निकलवा लेंगे और शत्रु तक को पता नहीं चलने देंगे, तो ये गुण इनके अंदर अच्छा होता है। हालाँकि परिस्थिति के अनुसार कार्य करते हैं, परिस्थिति के अनुसार चलते हैं, जिसके कारण इनको सफलता हर क्षेत्र में मिल जाती है। विपरीत परिस्थितियों में भी डरते नहीं है, मजबूत बने रहते हैं। और प्रभाव यहाँ पर सूर्य का होने से बुद्धिमान तो होते ही है और अपनी बुद्धि का हर क्षेत्र में उपयोग करते हैं। फिर नौकरी करे या व्यापार करे, दोनों में सफलता प्राप्त करते हैं। बस व्यापार करे तो स्वतंत्र व्यापार करना चाहिए। वैसे तो पार्टनरशिप में भी कोई खराबी नहीं आती, जैसा मैंने कहा शत्रु से भी कार्य निकलवा लेते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को अगर पार्टनरशिप में कार्य भी करे तो क्या परेशानी होगी। लेकिन कई बार ऐसे व्यक्ति के पैसे डूबते देखे गए, इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पर स्वयं का कार्य करे, स्वतंत्र व्यापार करे तो ज्यादा अच्छा रहता है अन्य की अपेक्षा। वैसे ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि अगर ये सरकार से जुड़ जाता है या शासन प्रशासन में जुड़ जाता है तो ऐसे व्यक्ति को अच्छी सफलता मिल जाती है। हालाँकि कई बार ग्रह अवस्था के अनुसार उन क्षेत्रों में धोखा मिलने के कारण उन क्षेत्रों में इस ऐसे व्यक्ति की रुचि कम हो जाती है। नहीं तो ऐसा व्यक्ति अगर शासन प्रशासन में सरकार में जाना चाहे तो अच्छी बड़ी सफलता प्राप्त कर सकता है। वैसे इस लग्न में देखने को मिला कि विवाह उपरांत, माफ कीजिएगा, इस राशि का प्रभाव देखने को मिला कि विवाह उपरांत ऐसे व्यक्ति को बड़ी सफलता मिल जाती है। ऐसा व्यक्ति विवाह के उपरांत अपनी जो क्षमता है उससे कई गुना अधिक सफलता अर्जित कर लेता है, या जो भी कार्य करता है उसमें कई गुना अधिक ऐसे व्यक्ति को सफलता मिल जाती है। ऐसे व्यक्ति को अलग-अलग कार्यों में रुचि होती है, इसीलिए धन की जो प्राप्ति है वो भी अलग-अलग कार्यों से ऐसा व्यक्ति करते रहता है। खर्च ऐसे व्यक्ति के बड़े चढ़े होते हैं, खर्च में कभी कमी नहीं होती, और कई बार उस खर्च के कारण ही मन में जो धन को लेकर के चिंता है वो ऐसे व्यक्ति के बढ़ जाती है। लेकिन जब खर्च बढ़ता है तो ऐसा व्यक्ति अपने कार्य को भी बढ़ा देता है और अच्छी मात्रा में धन प्राप्त कर ही लेता है। और यहाँ पर ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि बस केवल और केवल, जैसे कुछ कुछ मामलों में देखने को मिला कि ग्रह अवस्था अगर कमजोर हो जाए या सूर्य कमजोर हो जाए दशम भाव के स्वामी, तो फिर ऐसा व्यक्ति गलत मार्ग की ओर जाना चालू कर देता है, अपने धन को गलत मार्ग से कमाना प्रारंभ कर देता है। तो अगर ऐसा व्यक्ति उन क्षेत्रों में जाता है तो सरकार से हानि, सरकार से दंड का ऐसे व्यक्ति को सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे व्यक्ति को उससे बचना चाहिए अगर जीवन में सफल होना है तो। और बाकी जो नियम पूर्वक कार्य करना, अनुशासन से कार्य करना ऐसे व्यक्ति का गुण होता है, उसी पर आगे बढ़ना चाहिए। ऐसा व्यक्ति निश्चित ही बड़ी सफलताओं को अर्जित अवश्य कर सकता है। इसके पश्चात अगर दशम भाव में कन्या राशि बनी हुई है तो कन्या राशि भी देखिए बुध की राशि है। बुध की राशि होने से ऐसा व्यक्ति परिस्थितियों के नियंत्रण में स्वयं नहीं रहता, बल्कि परिस्थितियों को अपने नियंत्रण में कर लेता है। व्यापारिक गुणों में धनी होता है, लेकिन नौकरी में भी अच्छी ऊंची सफलता ऐसा व्यक्ति अर्जित कर ही लेता है। जैसा मैंने कहा कि परिस्थितियों के सामने झुकता नहीं, दबता नहीं है, इसी कारण से ऐसा व्यक्ति हर क्षेत्र में सफल होता देखा गया है। प्रायः ऐसा देखने को मिला कि कन्या राशि दशम में हो तो ऐसे व्यक्ति को अपने घर परिवार या जो कुल खानदान हो उनसे कोई विशेष लाभ की प्राप्ति नहीं होती है, या अगर वहां पर धन आदि की स्थिति अच्छी भी हो तो भी ऐसा व्यक्ति उनके भरोसे नहीं बैठता, बल्कि अपने दम पर अपना नाम बनाने का प्रयास करता है। और यही एक बात ऐसे व्यक्ति को अन्य से अलग बनाती है। और कुल खानदान में वैसे जो सहयोग करने वाले होते हैं उनकी संख्या कम भी होती है। कई बारी जो सब इनके सहयोग में, इनके सहायक के रूप में जो खड़े होने वाले रहते हैं वो कम होते हैं, मन मुटाव अन्य जो कुटुंब के लोग हैं उनसे कई बार अधिक रहता है। हालांकि ये भी देखने को मिला कि ऐसा व्यक्ति प्रयास तो बहुत करता है, जल्दी जल्दी कोशिश करता है कि जीवन में सभी काम जल्दी हो जाए और शीघ्र ही सफलता प्राप्त कर ले, लेकिन ये देखने को मिला कि ऐसे व्यक्ति की जो विकास का दर होता है, जो रफ्तार होती है, वो धीमी होती है। इसीलिए ऐसा व्यक्ति धीरे-धीरे ही सफलता अर्जित कर पाता है। लेकिन फिर भी भले धीरे-धीरे सफलता अर्जित करे, अपने ज्ञान से, अपनी बुद्धि से, औरों के लिए अच्छा सोचने के गुण से, ऐसा व्यक्ति उच्च पदों तक पहुंच ही जाता है। देश में क्या विदेश तक अपने नाम को फैलाने की क्षमता ऐसा व्यक्ति अवश्य से रखता है। ऐसे व्यक्ति के ये जिस भी क्षेत्र में रहे, जो भी कार्य करता हो, जैसा मैंने कहा कि कुल खानदान वाले ही पहले तो ऐसे व्यक्ति के साथ नहीं देते, भले ऐसा व्यक्ति उनके लिए कितना ही अच्छा क्यों ना करे। दूसरे नंबर पर जिस भी क्षेत्र में रहे वहां पर भी इसके विरोधी वर्ग अधिक होते हैं, यानी इसका बुरा चाहने वाले, इसके लिए बुरा करने वाले लोग अधिक होते हैं, जो कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति के मन में एक असंतोष का भाव उत्पन्न कर देता है। लेकिन ये बात जरूर है कि ऐसा व्यक्ति जिस भी कार्य में रहे, जो भी व्यक्ति इसके साथ कुछ बुरा करना चाहे, अच्छा करना चाहे, जो भी परिस्थिति चल रही हो, ऐसा व्यक्ति सदैव कुछ न कुछ सीखते रहता है। और अगर कोई व्यक्ति बुरा भी करता है तो उससे नई सीख लेकर के जीवन में आगे बढ़ता है। जैसा मैंने प्रारंभ में कहा था, ऐसा व्यक्ति हारता नहीं है, तो वही एक गुण यहाँ सबसे अच्छा देखने को मिलता है और अपने उसी गुण से ऐसा व्यक्ति अच्छी सफलता भी अर्जित कर लेता है।
यहाँ पर यह भी देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति के अपने जीवन साथी से वैचारिक मतभेद होते हैं, लेकिन ऐसा व्यक्ति विवाह उपरांत ही अधिक सफलता अर्जित कर पाता है, विवाह उपरांत ही बड़े उच्च पदों तक पहुंच पाता है। और यहाँ पर यह बात है कि भले जीवन साथी से इसका मतभेद हो, लेकिन फिर भी देखने को मिलता है कि एक दूसरे का सम्मान दोनों ही जीवन साथी अवश्य से करते हैं, जिसके कारण दोनों में साथ अच्छा बना रहता है। ऐसे व्यक्ति सरकारी क्षेत्र में, राजनीति में, सभी क्षेत्रों में वैसे सफल होते हैं, क्योंकि मैनेजमेंट क्षमता अच्छी होती है, कार्य कुशलता अच्छी होती है और बाकी परिस्थिति के अनुसार चलते ही है, इसीलिए सफल हो जाते हैं। हालांकि राजनीति में एक परेशानी अवश्य होती है कि इनके जो गुण हैं वो इस तरह के हैं कि ये दूसरों से दबना नहीं चाहते, चापलूसी करना, हाँ में हाँ मिलाना इनका स्वभाव नहीं होता और उस कारण से ही ये कई बार नौकरी में भी यही होता है कि नौकरी में अगर उच्च वर्गीय लोग इनको दबाने का प्रयास करें तो ये उस तरह की नौकरी नहीं कर पाते हैं। जहां पर इनका मान सम्मान हो, जिनकी जहां पर इनकी इज्जत हो, वहीं पर ये कार्य कर पाते हैं। और कई बार इस कारण भी राजनीति में इनका मन इतना नहीं लगता है और इसीलिए अपने कार्य में ही, अपना जो स्वयं का कार्य है उसी में रुचि लेकर कई बार आगे बढ़ते हैं। हालांकि नौकरी में भी अगर अच्छा पद मिल जाए, ऊंचे पद पर मिल जाए, तो फिर ये नौकरी में भी अच्छी सफलता अर्जित कर ही लेते हैं और उच्च पदों तक चले ही जाते हैं। और बाकी अपने जो गुण होते हैं उनसे इनके शत्रु अधिक बनते रहते हैं, लेकिन इनके कार्य कुशलता के कारण इनके कार्य पर सवाल नहीं उठा पाते, जिसके कारण ऐसा व्यक्ति निश्चित ही अपने जीवन में सफलता भी अर्जित करता है और उच्च पदों तक भी चला जाता है। तो प्रिय दर्शकों, आज मैंने आपको मेष से कन्या राशि, इन छह राशियों का प्रभाव दशम भाव पर कैसा पड़ता है ये बताया है। वीडियो की और समय की अपनी सीमा को देखते हुए आगे वाली छह राशियों का प्रभाव मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा। उन वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो दर्शक इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे वाली वीडियो के लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने का प्रयास करूंगा, जिससे आप उस वीडियो को भी देख सकें। बाकी चैनल पर आगे की वीडियो देखने के लिए आप चैनल से तो जुड़ ही जाइए। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।